दोस्तों, अगर एक पल के लिए हम ये कल्पना कर लें कि यह संसार स्त्री के बगैर चल रहा है तो क्या पिक्चर होगा, थोड़ा सोच के देखिए। बच्चों की खिलखिलाती आवाज़ नहीं होगी, माँ का ममता का हाथ नहीं होगा, राखी के लिए बहन नहीं होगी और गृहस्थी सवारती पत्नी भी नहीं होगी। और सबसे बड़ी बात, शक्ति मांगने के लिए देवियों की पूजा भी नहीं होगी। हर जगह एक वीरानता नजर आएगी। यह सब जानते हुए भी समाज ने बहुत समय तक स्त्री को दुय्यम दर्जा का स्थान दिया है और आज भी इस प्रगत समाज के अंदर बहुत सारे गांवों में, बहुत सारी जगह पर स्त्रियों पर अत्याचार होते हैं। शायद स्त्री शक्ति को पुनः जागृत करने के लिए वुमेन्स डे सेलिब्रेट किया जाता है। आज के इस दिवस पर आप सबको शुभकामना और इसी शुभकामना के साथ हम आज के एपिसोड की शुरुआत करते हैं। आपका स्वागत है डॉक्टर सचिन, नमस्ते।
ओम शांति।
ओम शांति। वैसे तो हमने स्त्री शक्ति के बारे में, नारी शक्ति के बारे में बहुत बार बात की है, क्योंकि ब्रह्मा कुमारी संस्था स्त्रियों द्वारा चलाई जाती है, नारी शक्ति को आगे रखा हुआ है। लेकिन आज स्पेशल वुमेन्स डे पर हम कुछ ऐसे अनछुए सवालों को लेंगे ताकि कुछ पहलू हमारे सामने आ सकते हैं। क्यों दुय्यम दर्जा का स्थान स्त्री को मिला हुआ है, जबकि हम सब जानते हैं एक गाड़ी के दो पहिए हैं, स्त्री और पुरुष, संसार अधूरा है। ये सब जानते हुए भी दुय्यम दर्जा का स्थान स्त्री का देने का क्या रीजन है?
सबसे पहली बात तो हमेशा के लिए नहीं था। ऐसा समय था जब स्त्री और पुरुष दोनों को समान स्टेटस था, जिसको हम सतयुग और त्रेता युग कहते हैं। दोनों को इक्वल इम्पोर्टेंस था और दोनों बहुत ही अच्छी तरह से सुख से जीवन बिता रहे थे। हमको परमात्मा शिव बाबा ने कहा कि वो समय ऐसा इस धरती पर था जब सभी मनुष्य आत्माएं अपनी संपूर्ण अवस्था में थे और उस समय बॉडी कॉन्शियसनेस नहीं था। माना ये भान नहीं था कि मैं पुरुष और स्त्री हूँ, हम आत्माएं हैं, ये भान था। तो उस समय ये पूरा परफेक्ट बैलेंस में चल रहा था। जैसे ही द्वापर युग चालू हुआ, परमात्मा शिव बाबा ने बताया कि आपकी शक्ति कम हो गई आत्मा की और आप बॉडी कॉन्शियसनेस में आ गए। जैसे क्रिश्चियनिटी में भी कहा है कि वो एडम्स ने फॉरबिडन फ्रूट को खाया है ना, फिर उनको स्वर्ग से नीचे धकेला गया। अब ये कहानी बहुत सुंदर है कि हमने ऐसे कुछ कर्म किए।
जी।
अभी वो ड्रामा प्लान अनुसार वैसे तो होना ही था कि जैसे हम कहते हैं कि हर चीज़ सतो रजो में जाती है, तमो में जाती है, तो आत्मा की शक्ति भी जैसे बैटरी के अनुसार यूज होके कम हो गई, तो एक ऐसी स्टेज आती है जब उसका सोल कॉन्शियसनेस के स्टेज से वो बॉडी कॉन्शियसनेस में आता है, और बॉडी कॉन्शियसनेस में जब पुरुष और स्त्री दोनों आ जाते उस समय विकार की प्रवेशता होती है। तो उस समय से माना द्वापर युग में ये चालू हुआ और उस समय ये पता चला मेल जो है वो फिजिकली स्ट्रांग है, इसको तो आप डिनाई नहीं कर सकते, साइंस भी इसको मानता है।
जी।
Female is physically weak, on the contrary male is emotionally relatively weaker compare to female, female is emotionally stronger.
hmm,
तो ये नेचर ने बनाया हुआ है। तो female is a vulnerable sex इसलिए हम कहते हैं क्योंकि वो फिजिकली कमजोर है और मनुष्य या मेल उसको दबा के रख सकता है। तो उस समय इन्होंने देखा कि she is vulnerable, तो जो भी हमको करना है मन मर्जी मेल की चलती थी, क्योंकि उस समय power was everything, physical power के ऊपर चलता था। उस समय से ये शुरुआत हुआ और उन्होंने स्त्री को केवल शरीर के रूप में देखा है ना, तो वहां से ये चालू हुआ, बढ़ते गया है ना।
जी।
लेकिन अभी परमात्मा ने हमको बताया कि हमको पता है ये नीचे और चला जाएगा। तो मेल डोमिनेंट सोसाइटी द्वापर से जो चालू हुई और वो कलयुग में चरम सीमा पर चली गई है ना, और उन्होंने अपनी शक्ति का इस्तेमाल किया।
जी।
ऐसे नहीं कि स्त्री बुद्धिमान नहीं थी, आप अगर हिस्ट्री में भी देखो बहुत सारी स्त्रियां हैं। भारत में ही अगर आप देखो तो हम रानी की लक्ष्मीबाई का वर्णन करते हैं जिसने बच्चे को अहिल्याबाई होलकर, बहुत सारे लोग हैं।
जी। अहिल्याबाई होलकर है, बहुत बहुत सारी ऐसी हैं।
तो इमेजिन करो एक स्त्री जो घर से कभी बाहर नहीं निकालती थी, वो हमेशा इंडोर रहती थी, एक बच्चे को अपने पीठ पर बांध कर युद्ध लड़ने के लिए जा रही है। तो ऐसे नहीं कि उनके अंदर क्वालिटी नहीं थी। महाराष्ट्र में
जीजाबाई की जो पालना है वो मशहूर है कि शिवाजी राजा को शिवाजी जैसा बनाने का जो पूरा श्रेय जाता है वो जीजाबाई को जाता है।
यस यस इवन महाराष्ट्र में एक हिरकनी करके एक स्त्री का वर्णन है जो रायगढ़ किले के ऊपर अपना सामान बेचने को आई थी, लेकिन उसका बच्चा घर पे था, तो दरवाजे बंद हो गए शाम को, तो वो ऐसी जगह से उतरी जहां से किसी दुश्मन को भी चढ़ना या उतरना बहुत मुश्किल था।
जी, जी।
तो उसका छत्रपति शिवाजी महाराज ने उनका सम्मान किया और उनके नाम से अभी एक बस चलती है हिरकनी। ऐसे बहुत सारे किस्से वर्णन किए जाते हैं। तो इसमें ये बताते हैं कि स्त्री भले शारीरिक रूप से कमजोर है लेकिन मेंटल स्ट्रेंथ उनके अंदर बहुत है। तो यस, बट ओवरऑल अगर हम कहे जाए तो उनको सेकंड स्टेटस दिया गया और उसका कारण था बॉडी कॉन्शियसनेस और पुरुषों के पास होने वाली शारीरिक शक्ति।
पर इसका परिणाम ये होता गया कि धीरे-धीरे कहीं ना कहीं नारी एजुकेशन के हिसाब से स्त्री एजुकेशन के हिसाब से बहुत अच्छी आगे निकल गई।
यस
पिछले पचास वर्षों में अगर आप देखेंगे तो भारत के अंदर बेटियां बहुत सारा पढ़ने लगी, तो उसकी वजह से काफ़ी कुछ चीज़ें इनबैलेंस होने लगी, ऐसा लोगों का मानना है।
यस।
पढ़ाई कभी इनबैलेंस नहीं करती है, लेकिन आज जब शब्द सुनते हैं लोगों का कि डिवोर्स बढ़ रहा है क्योंकि लड़कियां पढ़ रही हैं या लड़कियां बाहर जा रही हैं, ये दोनों जॉब करते हैं इसलिए ये सब कुछ हो रहा है, या गृहस्थी इनबैलेंस हो रही है।
1911 से ये चालू हुआ मूवमेंट।
हम्म, जी।
वर्तमान समय का इतिहास देखो तो अमेरिका में या रशिया में या ईरान में जो भी मूवमेंट हुआ, इंटरनेशनल वुमेन्स डे को सेलिब्रेट किया गया, क्योंकि उसको आज तक बाहर आने की मनाही थी, वो घर में ही रहना है, उसको खाना बनाना है, बच्चों को संभालना है।
हम्म,
लेकिन धीरे धीरे पता चला कि वो बाहर भी बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं। और आज के ज़माने में तो हम देखते हैं कि महंगाई इतनी हो गई है कि अकेले के पगार से और सैलरी से या उसकी जो भी इनकम है उससे घर नहीं चल सकता, तो आपको दोनों को काम करना पड़ेगा। तो she has to come out. और मेरे ख्याल से ये अच्छा ही हुआ, क्योंकि इससे स्त्री को इतना तो पता चला कि वो अपने अधिकार को जानने लगी और she can resist, है ना।
जी।
आप उसका फायदा नहीं उठा सकते। आजकल के बहुत सारे कायदे हैं उनके फेवर में है, इलेक्शन में भी उनको परसेंटेज हर जगह पे स्त्री के लिए स्पेशल रिजर्वेशन, ट्रेन्स में कोचेस होते हैं, बस में सीट्स होती है, हर जगह पे दिया जा रहा है।
जी। हर जगह दी जा रही है।
तो it's a good thing, realisation हुई है।
hmm.
लेकिन आप ये जो कह रहे हैं कि इसके वजह से प्रॉब्लम्स बढ़ रहे हैं, मैं थोड़ा यहाँ पे थोड़ा डिफरेंट ओपिनियन, ये लोग कुछ लोगों का कुछ सवाल है, तो मैं कहूँगा कि फिर से हम आध्यात्मिकता की तरफ आते हैं कि स्ट्रेंथ और वीकनेस ये शरीर की बात नहीं है, शरीर के हिसाब से आत्मा के अंदर रहते हैं, ठीक है ना।
नहीं, ऐसे लोगों का लाइक लोगों के सवाल आते हैं। नहीं, रोल एक्सचेंज कर दिए गए, जो रोल किसी और का है उस रोल में आप एंटर कर रहे हो, जो रोल आपका है वो रोल आप पसंद नहीं कर रहे हो। दिक्कत ये हो रही है कि सिर्फ हम अगर इतने पढ़े लिखे हैं तो हम घर में क्यों रहें, सही भी है, है ना, सिर्फ घर का ही क्यों करें, और हमारे रोल को इम्पोर्टेंस नहीं मिल रहा है।
हम्म
क्यों बाहर जाने का मन हुआ, या क्यों फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस होने का या अपने अधिकार प्राप्त करने की इच्छा प्रबल क्यों हुई? क्योंकि हमारे रोल के लिए कोई डिग्निटी नहीं है, कोई रिस्पेक्ट नहीं है, इसलिए ये सब हो रहा है।
करेक्ट, that is only part of the situation.
हाँ।
ऐसे भी बहुत सारे फीमेल है, हमको बैलेंस व्यू में देखना पड़ेगा। ऐसे भी बहुत फीमेल्स है जो बड़ी पोस्ट पर है, they are financially very sound, लेकिन एट द सेम टाइम उन्होंने घर की जिम्मेवारी नहीं छोड़ी है। मैं बहुत लोगों से मिलता हूँ, कॉर्पोरेट में मैंने देखा है। यस, there may be few कि उनको लगता है कि इसका ये मना घर का काम करना मना लोअर जॉब है, ये मना इसको डिग्निटी नहीं है, इसको रिस्पेक्ट नहीं मिलता है, पूछा नहीं जाता।
नहीं, मेल क्या सोचता है, फॉरगेट अबाउट फीमेल, What they are thinking, but male क्या देखता है, मेल उसको किस तरह से देखना चाहिए, क्योंकि मेल ने ही क्रिएट किया ना कि आपका रोल इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, हम पैसा कमा के लेके आते हैं वो ज़्यादा इम्पोर्टेंस है उसका।
या यस,
तो ये जो है ना वृत्ति देखने की, इसकी वजह से वो फिर मानने लगी कि हाँ ये मेरे काम मतलब कुछ भी नहीं, आप तो घर पे रहते हो, टेंशन तो हम लोगों को है। ये जो बातें हैं सब, ये
हैविंग सेड दिस, मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा कि ये जो साल है 2019, हर साल में वुमेन्स डे का थीम होता है।
हम्म,
इस साल का थीम है वुमेन्स डे का बहुत अच्छा है, balance for better. So balance for better ये इस साल का थीम है।
बहुत सुंदर।
माना ये वर्ल्ड बेटर वर्ल्ड तभी हो सकता है जब वहाँ पे बैलेंस हो।
जी।
और भारत में ऐसा है, अगर आप विदेशों में देखो तो पति पत्नी है, दोनों को घर का काम करना पड़ता है, पर भारत में थोड़ा कुछ जगह पे पति डोमिनेट करते हैं और वो ये समझते कि घर का काम करना माना इंफीरियर है, छोटेपन की निशानी है।
हम्म, हम्म,
लेकिन मुझे ऐसे लगता है पिक्चर अभी बदलते जा रहा है, क्योंकि अभी स्टडीज भी होने लगी। मुझे एक स्टडी याद है जिसमें उन्होंने देखा कि अगर किसी व्यक्ति को घर चलाने की जिम्मेवारी दी जाए ऑफिशियली ऑन पेरोल, तो उसका जो इनकम होगा पति के इनकम से डबल होगा, क्योंकि यहाँ पे घर केवल चलाना नहीं है, उसको प्यार से चलाना होता है, अपना समझ के चल।
जी, जी।
आप किसी ऑफिस में कंपनी में जाते हो, 8 घंटे के बाद आप डिटैच हो जाते हैं, पर यहाँ पे तो 24 आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी है और वो भी प्यार से करना है। तो ऐसी भी स्टडी आई है कि ये साधारण काम नहीं है और स्त्री इसको इतने वर्षों से करती आ रही है, अपना समझ के करती आ रही है, इट इज़ एडोरेबल.
जी।
और अभी हम इसको स्वीकार करने लगे। माइंडसेट बदलने में टाइम तो लगता है। आप कल्पना करो, आधा कल्प मैंने 2500 वर्ष का ये प्रोग्रामिंग हुआ है, ये ऑल ऑफ ए सडन नहीं होगा, चेंज आते जा रहा है। जैसे 1911 से ये चालू हुआ और अभी राइट्स में आप देख रहे हैं बहुत सारे, भारत में ही देखो तो मुख्यमंत्री बहनें हो रही है, प्राइम मिनिस्टर रहे, इवन प्रेसिडेंट है ना, first female president Shrimati Pratibha Tai Patil, prime minister Indira Gandhi ji.
हम्म, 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 जी।
तो यस, ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है मेरे हिसाब से।
नहीं, ये पिक्चर एक तरफ है कि जहाँ पे अ, कुछ गिनी चुनी फीमेल बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस करते हुए अ, सभी फीमेल के लिए एक अ, बहुत अच्छा एग्जाम्पल सेट कर रही है। लेकिन दूसरी तरफ अधिकतर जो फीमेल हैं वो आज भी एक बहुत ही लिमिटेड टाइप का लाइफ जी रही है, या वो सब नहीं कर पाती है, या उसे जो मिलना चाहिए। अधिकतर भारत का अगर आप ये देखेंगे कि जहाँ पर आज भी बाल विवाह होना है या लड़कियों को पढ़ाना नहीं है, ये आज भी हो रहा है।
यस
तो इतना सारा सब कुछ चेंज आने के बाद भी ये चेंज अभी तक क्यों नहीं आया है?
यस, हमको स्ट्रेटेजी बनानी है। जैसे मैं अभी राजस्थान गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ ना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ये अपना भारत का राष्ट्रीय कार्यक्रम है और आज भी स्त्री भ्रूण हत्या ये बहुत बड़ा सब्जेक्ट है और कायदे बहुत स्ट्रिक्ट है।
जी, बहुत बड़ा।
सोनोग्राफी करते हैं, एमनियोसेंटेसिस करते हैं और उसे डायग्नोस करते हैं कि लड़का है या लड़की है।
जी।
अगर लड़की है तो उसको खत्म कर देते हैं, अबॉर्शन करते हैं।
हम्म।
लेकिन अभी इसमें अवेयरनेस आता जा रहा है ना, बहुत लोगों को पकड़ा जा रहा है और लोगों को ये रियलाइज हो रहा है। कई जगह पर मैंने देखा बहुत अच्छे अच्छे मैसेजेस लिखे हुए थे। एक मैसेज मुझे याद है कि आपको पत्नी चाहिए, आपको माँ चाहिए, आपको बहन चाहिए, है ना, तो आपको बेटी क्यों नहीं चाहिए, ये समझ में नहीं आ रहा है। तो ये सब आई ओपनर है और अभी हमको पता चला है मेजॉरिटी लोग इसके ऊपर समझने लगे हैं कि बैलेंस होगा तभी वर्ल्ड अच्छा होगा। कहीं पर भी इम्बैलेंस होता है तो वर्ल्ड संपूर्ण ठीक तरह से नहीं चल सकता है।
हम्म।
जैसे आप देखो मेल फीमेल रेशो होता है, है ना, हजार मेल्स के लिए कितने फीमेल्स होते हैं, आ, वो कम होते जा रहा है।
हम्म। जी, वो कम होते जा रहा है।
कुछ स्टेट्स में भारत में देखा जाए तो रेशो कम होते जा रहा है, तो इट्स अ कंसर्न. और उस रेशो को बढ़ाएंगे नहीं तो समाज में सभी फैक्टर्स में इसके ऊपर इफेक्ट आएगा। आप कल्पना करो कि मेल्स ज्यादा है और उनको शादी के लिए बहनें नहीं मिल रही है।
जी, लेकिन इसमें मुझे लगता है कहीं ना कहीं मेल के साथ में फीमेल का भी प्रोग्रामिंग हुआ है, क्योंकि एक फीमेल उसको भी कुल दीपक चाहिए होता है और उसको भी यही रहता है कि मेरा बेटा घर चलाएगा, और हमेशा एक डिस्क्रिमिनेशन रहता है मेल चाइल्ड और फीमेल चाइल्ड के अंदर भी।
यस यस <laughs>
बचपन से ही बेटे को काम नहीं करना ये सिखाया जाता है कि घर का काम नहीं करना है और बेटी को सब कुछ घर का करना है, लेकिन वो सिखाने वाली माँ ही है, वो भी फीमेल ही है।
हम्म
तो ये प्रोग्रामिंग जो है वो नॉट ओनली मेल बट ये फीमेल भी कर रही है।
यस, आई एग्री, मैं इसको स्वीकार करता हूँ। हैविंग सेड दिस, लेकिन मैं यही कहूँगा कि हमारे प्रयास जारी है। जैसे मैंने कहा ये बहुत डीप रूटेड गया है और फीमेल्स भी क्यों इसमें आ रहे हैं, क्योंकि कुछ फीमेल्स ऐसा समझती है कि फीमेल का जो लाइफ है ये दुखदाई लाइफ है, इसको सस्टेन करना कलयुग में बहुत मुश्किल है, क्योंकि बहुत कुछ हो सकता है फीमेल के साथ में, उसको सहन करना पड़ता है बचपन से ही बड़े होने तक, ऐसा उनका मानना है। और इस बिलीफ और डर के वजह से वो नहीं चाहते कि हमारी अगर बेटी हो तो उसके साथ भी कुछ ऐसा हो जाए। तो असुरक्षितता जिनके अंदर है और जो सेल्फ रेस्पेक्ट में नहीं रहते हैं उनके अंदर ये फीलिंग्स आते हैं। लेकिन अगर हम सही तरह से एम्पावर करें, जैसे दुनिया में कहते हैं कि बेटी आए बापरे, अब इसको बड़ा करना, इसको संभालना, इसकी शादी करना, टेंशन रहता है माँ बाप को।
हम्म।
लेकिन आप वही अगर ब्रह्मा कुमारियों में देखो तो हम बहुत खुश होते हैं, क्योंकि कुमारी है वही जग का उद्धार करेगी। तो यहाँ पर तो कहावत हमको परमात्मा ने बताई कि कुमारी वो जो पूरे कुल का उद्धार करे, उसकी पवित्रता की शक्ति की वजह से वो क्या नहीं कर सकते। और इस समय अगर आप ब्रह्मा कुमारी संस्था को देखो तो पूरे विश्व में साढ़े आठ हजार ब्रांचेस एक सौ चालीस देशों में संभालने वाले कौन है? माताएं और बहनें हैं। तो ये क्लासिकल रोल मॉडल मैं कहूंगा कि दुनिया के सामने इस समय है कि स्त्री शक्ति क्या नहीं कर सकते, केवल एक परिवार को नहीं लेकिन विश्व के अनेक परिवार को वो रास्ते पे ला रहे, परमात्मा मार्ग पर ला रहे और जीवन सुखी बना रहे।
फीमेल को देवियों के रूप में पूजा जाता है ना, देवियों की पूजा मतलब अगर आपको धन चाहिए तो भी आप लक्ष्मी जी को पूजते हैं, अगर आपको विद्या चाहिए तो आप सरस्वती जी को पूजते हैं, अगर आपको शक्ति चाहिए तो आप जगदम्बा को पूजते हैं।
हम्म।
यानी हर जगह पर देवियों की पूजा हो रही है और मेल जाता है देवियों की पूजा करने के लिए। फिर उसको एक भोग जैसा क्यों देखा जाता है या आज भी इतने अपराध क्यों हो रहे हैं?
ये तो जैसे हमने पहले देखा कि आत्मा की शक्ति जब खत्म हो जाती है तब वो आत्मा बॉडी कॉन्शियसनेस में रहती है, माना देह का भान रहता है, और जितना ज्यादा देह का भान उतना विकार अपने पीक स्टेज पर रहते हैं, चरम सीमा पर होते हैं। तो ये जो कुछ भी वर्तमान समय हो रहा है इसकी जड़ में अगर आप जाओ तो विकार है, और विकार का कारण है बॉडी कॉन्शियसनेस। इसीलिए आध्यात्मिक ज्ञान की जरूरी है। तो हमको पता है कि ड्रामा को नीचे जाना ही है सतो रजो तमो में। तो कलयुग में आपको एंड में आप है कलयुग के, तो आपको तमो प्रधानता ही दिखाई देगी, है ना। हैविंग सेड दिस, हमको इस तरह से सोच के नहीं रहना, लेकिन हमको सोल्यूशन देना। और वहां पे meditation का रोल आता है कि यही आध्यात्मिक ज्ञान हमको बताता है कि आप शरीर नहीं हो, आप आत्मा हो। जितना आप शरीर के भान में रहेंगे, ये काम विकार जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं ये भी अपने चरम सीमा पर होगा, काम क्रोध या बाकी के वाइसेस। और जितना आप सोल कॉन्शियस रहेंगे उतना परमात्मा से शक्ति ले पाएंगे। यही तो ब्रह्मा कुमारी का सबसे बड़ा काम है जो कर रहे हैं। और हमको पता है कि ये सब क्यों हो रहा है, परमात्मा ने भी बताया है। इसके पीछे राज ये है कि सबके हिसाब किताब भी इससे सेटल होने वाले हैं। काम क्रोध लोभ मोह अहंकार ये आते ही क्यों है? क्योंकि जब मैं पुरुष समझता हूँ अपने आप को, स्त्री समझती हूँ, तो बॉडी के और तत्व भी इस समय अगर आप देखो तो तत्व भी सतो प्रधान नहीं रहे हैं, तत्व तमो प्रधान है, आत्मा तमो प्रधान है। तो तत्व और आत्मा दोनों का तमो प्रधानता है, तो कर्म कैसे होंगे? तो कर्म भी उस अनुसार ही होंगे। और वहां पर ही सतयुग का बीज डाला जाता है जिसके लिए परमात्मा इस सृष्टि पर आया। तो हम कहेंगे कि यस, इसका परमानेंट सॉल्यूशन क्या है? केवल फोर्स से आप इसको नहीं रोक सकते।
जी।
मैं अगर आपको दिल्ली का ही उदाहरण दूं, दिल्ली में जो केस हुआ तो दिल्ली में बहुत बड़ा दुष्कर्म का कार्य हुआ और सजा भी अभी फांसी की सजा सुनाई जा रही है, उसके बाद भी ये रोका नहीं जा रहा है।
जी।
इसका मतलब क्या? जब आपको पता है कि आपको फांसी हो सकती है, आपकी जान जा सकती है, फिर भी डर क्यों नहीं बैठ रहा है? क्योंकि ये फोर्स है, और ये फोर्स जब रहता है ना तब व्यक्ति की बुद्धि नहीं काम कर रही है। जिसमें जैसे मेरे पास मेजोरिटी लोग आते हैं वो यही कहते हैं कि हमको पता है ये गलत है, लेकिन हम रोक नहीं पाते अपने आप को।
लेकिन एक दूसरा पहलू हम और एक चर्चा करना चाहेंगे कि एक तरफ ठीक है वुमेन्स डे मनाए जाते हैं स्त्री शक्ति को जागृत करने के लिए और स्त्रियों के हक के लिए बहुत सारे लॉज ऐसे बने हुए हैं, लेकिन आज कहीं ना कहीं स्त्री उस लॉ का गलत यूज़ भी कर रही है। जिन मेल के लिए यूज़ करना चाहिए, जिन्होंने गलत किया है उनके लिए करना चाहिए, उसके लिए वो लॉ बने हैं। लेकिन आज बहुत सारी स्त्रियां ऐसी हैं जो वायलेंस की केसेस जो नहीं हैं, डोमेस्टिक वायलेंस की, वो भी बताई जाती हैं, उनको बहुएं डराती हैं, यानी बहुत सारे ये किस्से हो रहे हैं, ये हम देख रहे हैं। तो ये क्यों, मतलब जब वुमेन के हक में ये सब बनाया जा रहा है तो वो खुद इसका गलत यूज क्यों करती हैं?
आप वुमेन के रूप में उनको देखते हैं, हम उनको आत्मा के रूप में देखते हैं। मैं अभी पूना में था तो पूना में एक व्यसन मुक्ति केंद्र है जहाँ नशा छुड़ाया जाता है। वहाँ पर हमने कभी सोचा नहीं था, पर बहनों के लिए स्पेशल डी एडिक्शन सेंटर खोला जा रहा है। माना बहनें नहीं आती थी, भाइयों को रखा जाता है।
हम्म।
बहनों के लिए क्यों बना? क्योंकि बहनें वहाँ की शराब, सिगरेट और ड्रग्स लेना चालू किया है। अभी उनकी संख्या बढ़ते जा रही तो उनको फोर्सफुली खोलना पड़ा। मैं बहुत जेल में गया था, मेल की संख्या ज़्यादा होती है, अभी फीमेल की संख्या बढ़ रही है। तो ये मेल और फीमेल की बात नहीं है, जो फीमेल आपको शरीर में दिखाई दे रही है वो आत्मा है और वो संस्कार है उस आत्मा के। तो हम देखते हैं शरीर को और यहाँ पर ही हमको परिवर्तन लाना है। इवन स्त्री को भी आप स्त्री को नहीं देखो, उसको शक्ति के रूप में देखो, जो हमको सिखाया जाता है।
ओके। हम्म। जी।
तो यहाँ पर ही ब्रह्मा कुमारी का राजयोग meditation का ध्यान है या ज्ञान है जो हमको प्रैक्टिकली यूज करना है। हमारी बहनें भी सेंटर क्यों चला रही है? अगर वो बहन समझ के चलाएगी तो उतनी ताकत नहीं आएगी।
हम्म।
मुझे यहाँ पर एक बात कहनी है, साकार ब्रह्मा बाबा के वक्त हमारी दादियाँ बहुत रिच परिवार से थे और उन्होंने कोई ज़्यादा शारीरिक श्रम नहीं किया था। तो ब्रह्मा बाबा ने उनके द्वारा सौ सौ किलो की बोरियां उठाई है। तो वो कहती थी, बाबा हम तो बहनें, हम कैसे उठाए? तो बाबा ने उनको बताया कि तुम अभी तो बहन के शरीर, क्या तुमने भाई का शरीर कभी धारण नहीं किया?
हम्म।
आत्मा तो दोनों शरीर में जाती है, तो भाइयों के संस्कार जागृत करो।
हम्म।
और फिर दादियाँ कहती थी कि हम चार तरफ में पकड़ के वो सौ किलो की बोरी भी उठाए। ब्रह्मा बाबा ने अपनी बेटी से ट्रक चलाया है, जूते सिलवाए हैं, वो सब काम करवाए, उनके अंदर से वो कॉन्शियसनेस निकल जाए। और बहनों को एक आ, सामान दिया ब्रह्मा कुमारी में, ब्रह्मा बाबा ने, शिव बाबा ने, वो ये था कि मैं विष्णु चतुर्भुज हूँ। विष्णु एक कंबाइंड स्वरूप है स्त्री और पुरुष का, माना नारायण और लक्ष्मी का।
हम्म।
तो हम विष्णु चतुर्भुज है। हम भले इस वुमेन डे पे बात करें स्त्री शक्ति के, पर स्त्री की शक्ति कब जागृत होगी? जब वो अपने को विष्णु चतुर्भुज समझेंगे। तो स्त्री केवल एक शरीर नहीं है, यही तो हमारी गलती हो रही है, हम शरीर को देख रहे हैं। डेफिनेटली वो इस समय स्त्री के शरीर में है तो उस अनुसार उसकी क्वालिटीज इमर्ज रहती है। जैसे स्त्री के गुण है प्यार, ममता, सहन करना, ये बहुत पॉजिटिव क्वालिटीज है, इसको आप कमजोर नहीं समझना चाहिए।
हम्म।
This is a strength.
hmm.
तो इस पॉजिटिविटी को भी इमर्ज रखकर at the same times masculine qualities है या पुरुषों की जो पॉजिटिव क्वालिटीज है उसको भी आप इमर्ज रखो, ये तभी हो सकता है जब हम meditation करें। और meditation का रोल मुझे यहाँ पे इसलिए इम्पोर्टेंट लग रहा है कि meditation हम सबके अंदर, फिर वो भाई हो या बहन हो, उसके अंदर दोनों संस्कार रहते हैं। देखो भारत एक ही देश है जिसमें परमात्मा को मात पिता कहते हैं, बाकी किसी कंट्री में नहीं कहते। गॉड फादर या मालिक बोलते हैं, यहाँ पे मात पिता कहते हैं। तो मेल और फीमेल दोनों की पावर है ये, और दोनों पावर हमको जरूरी है। और यही सतयुग में होता है जब अब यहाँ पर संगम युग पर परमात्मा शिव जो कि सदैव संपूर्ण है उसके साथ योग लगाते हैं, तो हमारे माता और पिता दोनों के संस्कार हंड्रेड परसेंट जागृत होते, तब सतयुग चालू हो जाएगा जहां पर समानता होगी। तो finding the balance for the betterment of the world, तो बैलेंस कब आएगा? जब हम परमात्मा को दोनों रूप में याद करेंगे, माता और पिता। और जब ये माता और पिता दोनों संस्कार जागृत हो जाएंगे तभी ये समस्या कम हो जाएगी।
सही कहा आपने, बिल्कुल सही है ये कि जब बैलेंस आ जाएगा तो अपने आप ही आने वाली दुनिया में दोनों एक समान रहेंगे, किसी का प्रथम दर्जा का स्थान या किसी का द्वितीय दर्जा का स्थान ये नहीं होगा, लेकिन दोनों भी एक समान होंगे।
यस।
मुझे लगता है कि नॉलेज इतना सुंदर है, नॉलेज की इतनी ब्यूटी है कि डिबेट बाहर बहुत होते हैं ये सब चर्चाओं के दौरान, पर यहाँ पर हर वक्त बैलेंस की बात चलती है और आत्मा की बात चलती है। जब आत्मा समझ कर करते हैं तो अपने आप ही बैलेंस होना आसान हो जाएगा।
यस।
पूरी बातचीत के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
ओम शांति।
ओम शांति। कौन श्रेष्ठ है, कौन सही है, कौन गलत है, या क्या सही होना चाहिए, इस पर चर्चा होने के बजाय अगर आत्मिक भाव में आ जाते हैं तो ना ही स्त्री ना ही पुरुष, यह भान ही निकल जाता है और समानता आना शुरू हो जाती है। और जहाँ पर बैलेंस है वहाँ पे वर्ल्ड, दुनिया जो है वो भी बहुत ही बैलेंस में चल सकती है। यही वुमेन डे का आज का हमारा संदेश है। आप सोचिए, हम फिर से मिलेंगे अगले कड़ी में, तब तक के लिए नमस्ते।